क्या आप जानना चाहते हैं कि दूर से वशीकरण कैसे करें और क्या दूर से वशीकरण करना संभव है? जी हाँ, दूर से वशीकरण करना बिल्कुल संभव है, पर इसमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही आवश्यक है। वशीकरण मंत्र पढ़कर हम किसी का भी वशीकरण कर सकते हैं, यह बिल्कुल गलत बात है। वशीकरण का कार्य तभी सफल होता है जब हम किसी को जानते हैं और सामने वाला भी हमको जानता है। जब भी दो लोग आपस में मिलते हैं या एक दूसरे को देखते हैं या फिर एक दूसरे से बात करते हैं, तो उन दो लोगों के बीच में मानसिक तरंगें पैदा होती है जो अनंत काल तक ब्रह्मांड में रहती है। यह दूर से वशीकरण करने की बहुत ही सरल विधि है और इस वशीकरण क्रिया को आप सिर्फ मंगलवार और शनिवार के दिन ही कर सकते हैं। जिसका वशीकरण करना है उसकी फोटो, आपका एक सफेद रुमाल, एक डिब्बी लाल सिंदूर, एक चुटकी हल्दी, आपके दाएँ पैर की थोड़ी सी मिट्टी। किसी एकांत स्थान पर बैठ जाइए और उसके बाद अपना सफेद रुमाल सामने रखिए। उसके बाद उस रुमाल के ऊपर लाल सिंदूर से उस व्यक्ति का नाम या महिला का नाम लिखिए जिससे आप अपने वश में करना चाहते हैं और उस नाम के ऊपर उस हल्दी को छिड़क दीजिए और उसके बाद अपने दाएँ पैर की मिट्टी भी उसके ऊपर छिड़क दीजिए। इतना करने के बाद जहां पर अपने हल्दी और मिट्टी डाली थी उसके ऊपर उस व्यक्ति या महिला की फोटो रखिए और मंत्र का 108 बार जप कीजिए। ठ ठ ठ हरि अमुक मम वशम भवन्तु। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल करें।